नमस्ते बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। आज की पाठशाला में हम कक्षा दूसरी विषय गणित गणित विषय में बच्चों हमने एक वर्ष में कितने महीने होते हैं, अंग्रेजी महीने के नाम, हिंदी महीने के नाम, भारतीय महीने के नाम, ये सब हमने कर लिया है। आज बच्चों हम साले दिनदर्शिका कैलेंडर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों ये कैलेंडर है 2019 का। कौन सा महीना है? दिसंबर। इस कैलेंडर से हमें ये जानकारी मिलती है कि रविवार दिसंबर महीने में कौन-कौन सी तारीख को रविवार आने वाले हैं, सोमवार को कौन-कौन सी तारीख आएगी, दिसंबर महीने में कौन से त्योहार कब है, इन सभी बातों की जानकारी हमें कैलेंडर से मिलती है। बच्चों यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको ये कैलेंडर देखना है और इन प्रश्नों के उत्तर बताना है। ठीक है बच्चों, तो चलो हम देखते हैं प्रश्न क्या है। हमारा पहला प्रश्न है, रमा, रमा बोल रही है, एक बच्ची है उसका नाम है रमा। रमा देखो क्या बोल रही है, यस इस दिसंबर महीने में हमारे विद्यालय में क्या-क्या होने वाला है, क्या तुम्हें मालूम है? रमा बोल रही है कि यश इस दिसंबर महीने में हमारे विद्यालय में क्या-क्या होने वाला है, क्या तुम्हें मालूम है? अब यश बोल रहा है, हाँ हमारे विद्यालय की दिनदर्शिका में दिया गया है। यश बोल रहा है हाँ मुझे पता है, क्योंकि हमारे विद्यालय की दिनदर्शिका में दिया गया है। रमा, तब बताओ मुझे विद्यालय में चित्रकला प्रतियोगिता कितने तारीख को है? तो रमा बोलती है ठीक है, तो मुझे बताओ कि हमारे विद्यालय में चित्रकला प्रतियोगिता कितने तारीख को है? तो चलो बच्चों हम देखते हैं चित्रकला प्रतियोगिता कितने तारीख को है। ये तो खेल प्रतियोगिता है, ये भी खेल प्रतियोगिता है। ये देखो बच्चों चित्रकला प्रतियोगिता कौन सी तारीख है बच्चों? देखो 20 तारीख है, है ना? तो हम यहाँ पे लिख देंगे कितने तारीख को है खेल प्रतियोगिता, बीस तारीख को। देखो, हमने यहाँ पे लिख दिया कि चित्रकला प्रतियोगिता कितने तारीख को है। तो ये देखो बच्चों, बीस तारीख को चित्रकला प्रतियोगिता है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया। हमारा अगला प्रश्न है, अब रमा बोल रही है, और खेल प्रतियोगिता कितने दिन है? रमा क्या पूछ रही है कि जो खेल प्रतियोगिता है ये कितने दिन है? तो चलो बच्चों हम देखते हैं। खेल प्रतियोगिता एक दो, कितने दिन है बच्चों खेल प्रतियोगिता? दो दिन है। देखो बारह तारीख को और तेरह तारीख को। तो यहाँ पे हमें तारीख नहीं पूछा है, दिन पूछा है। तो कितने दिन है? एक दिन, दो दिन। तो हम इधर डिब्बे में लिख देंगे दो दिन। खेल और प्रतियोगिता कितने दिन है? तो यश क्या बोलता है? दो दिन है। ये देखो बच्चों, मैंने आपको दिखाया दो दिन है। अब मुझे बताओ पच्चीस दिसंबर के दिन कौन सा त्योहार है? अब यश पूछता है, यश बोल रहा है, अब मुझे बताओ पच्चीस दिसंबर के दिन कौन सा त्योहार है? तो चलो देखते हैं बच्चों, ये देखो ये पच्चीस दिसंबर है। तो पच्चीस दिसंबर को कौन सा त्योहार है? क्रिसमस। कौन सा त्योहार है बच्चों? क्रिसमस। तो हम यहाँ पे लिख देंगे क्रिसमस है। तो ठीक है, अब मैं जाती हूँ। रमा बोलती है, बहुत आसान है, पच्चीस तारीख को तो क्रिसमस है। और फिर रमा बोलती है, तो ठीक है, अब मैं जाती हूँ, कल वन भोजन है, मुझे उसकी तैयारी करनी है। रमा उत्तर देकर फिर बोलती है कि अब मैं जा रही हूँ, कल वन भोजन है और मुझे उसकी तैयारी करनी है। चलो आगे देखते हैं बच्चों। विचार करें, रमा और यश, इनमें यह संवाद कितने तारीख को हुआ है? कृति, कोई भी एक कैलेंडर लो। आपको कोई भी एक कैलेंडर लेना है, इसके आधार पर बताओ। आपको बच्चों कोई भी एक कैलेंडर लेना है, जैसे ये दिसंबर महीने का कैलेंडर है, 2019 दिसंबर महीने का कैलेंडर है। इस प्रकार आप किसी भी महीने का एक कैलेंडर लो लो। ठीक है, ये कृति आपको करना है घर में बच्चों, मैं बता रही हूँ आपको क्या करना है, ये आप करोगे। कोई भी एक कैलेंडर ले लो, आपके घर में जो भी कैलेंडर है इस साल का आप चलो बच्चों, मैं आपको होमवर्क देती हूँ। इस साल का 2022 का अब जनवरी का कैलेंडर निकालो। फिर आपको करना क्या है वो देखो। किसी एक महीने की मंगलवार को आने वाली तारीख में क्या मनोरंजक दिखता है वो आपको लिखना है। दूसरा, किसी एक महीने की शुक्रवार को आने वाली तारीख में क्या मनोरंजन दिखता है वो लिखो। आगे विचार करें, यश द्वारा निकाले गए किसी महीने के बुधवार को चार तारीख हो तो अगले बुधवार को कितनी तारीख होगी, आप यहाँ पर लिखोगे। ठीक है बच्चों, तो बच्चों जो हमारी आज की पाठशाला थी साले दिनदर्शिका, वो यहाँ पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। अगर आप मेरी पाठशाला देखते हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले बच्चों आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लो और घंटे का चित्र है उसे ऑन कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, तो हम अगली पाठशाला में कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।